अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ bakra Eid special khade masale का mutton stew की रेसिपी, जिसे kate masale ka gosht भी कहते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप ऑयल गरम कर लिया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टीस्पून देसी घी। देसी घी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, आप ज़रूर ऐड करें। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे चार मीडियम साइज़ के प्याज, इस तरह से स्लाइस किए हुए, और प्याज को एक मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज हल्के से सॉफ्ट हो गए, हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ खड़े मसाले, एक बड़ी इलायची, चार से पाँच छोटी इलायची, एक तेज़पत्ता, पाँच से छः लौंग, दस से बारह काली मिर्च, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ पाँच साबुत लाल मिर्चें। इसे हम तीस सेकंड के लिए भून लेंगे ताकि मसालों से अच्छी सी खुशबू आने लगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ तीस सेकंड भूनेंगे। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे तीन इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कट किया हुआ, सात से आठ लहसुन की कलियाँ वो भी बारीक कट की हुई, और इसे बस हल्का सा हम भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन थोड़ा सा ख़त्म हो जाए। अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा किलो मटन, और अब मटन को छः से सात मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम अच्छी तरह से भून लेंगे। तो देखिए मटन यहाँ अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। हम गोश्त को बनाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे दो ग्लास पानी। अगर आप इसे प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो पानी एक ग्लास ही ऐड करिए। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक उबाल आने देंगे हाई फ्लेम पर, फिर फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और तीस से पैंतीस मिनट तक इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम एक मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए यहाँ पर ले लिया है एक टेबलस्पून साबुत धनिया, दस से पंद्रह काली मिर्चें, एक जावित्री का फूल, एक टीस्पून ज़ीरा, एक बड़ी इलायची। इसे हम हल्का सा रोस्ट करके दरदरा पाउडर बना लेंगे। मटन को पकते हुए तीस मिनट हो गए। अब चेक करते हैं मटन गला है या नहीं। कोई कोई मटन को गलने में ज़्यादा टाइम लगता है, आप चेक कर लीजिए और उसे उसी हिसाब से रखिए। एक बोटी निकाल कर चेक करते हैं। ये देखिए गोश्त काफ़ी अच्छे से गल चुका है। अगर आपको लगे कि गोश्त थोड़ा कम गला है तो इसे और गलने के लिए आप रख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो मसाला हमने रेडी किया था, और इसे बहुत अच्छे से हमें भून लेना है। जितना अच्छा भूनेंगे उतना ही टेस्टी बनेगा। तो देखिए यहाँ पर ये खूब अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ सौ ग्राम दही। दही को ऐड करते वक्त हम फ्लेम को लो कर देंगे और फिर फ्लेम को हाई करके खूब अच्छी तरह से मिक्स करते हुए दही को भी भून लेंगे।
तो देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से मटन अब भुन चुका है। खूब अच्छी तरह से हमें इसकी भुनाई करनी है, तभी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। बहुत आसान रेसिपी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक मुट्ठी हरा धनिया और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब ये एक मिनट तक मिक्स हो जाए तो हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो हमारा बहुत ही टेस्टी खड़े मसालों का मटन स्ट्यू रेडी है। इसे आप दावत में बनाइए या ऐसे भी डेली मेन्यू में बनाइए, सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी ये kate masale ka gosht की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए गोश्त भी बहुत अच्छे से गल चुका है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। Thank You For Watching.